नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, जय मां भवानी। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel के खास वीडियो में।
तुला राशि वालों।
दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि माता रानी की कृपा से आप सभी बहुत अच्छे होंगे, बहुत बढ़िया होंगे। और माता रानी से आपके लिए दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं कि माता रानी आपको ढेर सारी तरक्की दे, खूब सारा धन दौलत दे, ताकि ऐसे ही आपके जीवन में दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की होती रहे। दोस्तों, आज दोपहर तीन पचास के उपरांत आपकी एक जबरदस्त बदलाव लेकर आ रहा है। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज दोपहर तीन पचास बजे के बाद पूरे पैंतीस लाख रुपया नगद कैश मिलेगा। जी हां, क्योंकि आज दोपहर तीन पचास बजे के उपरांत आपकी कुंडली में धन लक्ष्मी योग का निर्माण होने जा रही है। वैसे आपको बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ होगा, धन की इनकम होगी। दोस्तों, आज दोपहर तीन पचास के उपरांत बहुत बड़ा धमाका होगा। जी हां, अरे मूर्ख चिंता क्यों करते हो? देवों के देव भगवान महादेव जी के आशीर्वाद से पूरे सात करोड़ की संपत्ति हाथ रखने वाली है। जी हां, अब आप लाखों करोड़ों में खेलोगे, क्योंकि लाखों करोड़ों रुपए में खेलने का समय आ गया है। आज दोपहर तीन पचास के उपरांत आपकी जिंदगी में जो धमाका होगा, इससे सारे लोगों की धड़कन तेज हो जाएगी। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि आज दोपहर तीन पचास की उपरांत भगवान महादेव जी के आशीर्वाद से खुशखबरी का कॉल आने वाला है। जी हां, और आपको ऐसा शुभ समाचार प्राप्त होगा जिससे आपकी पूरी जिंदगी ही बदल जाएगी। जी हां, जी हां, एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि आप खुशी से झूमने लग जाओगे, क्योंकि इस समय आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा सुख मिलने वाला है। कौन से सुख मिलेंगे, कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलेगी, इसी के ऊपर आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो आप अपने कीमती समय को गवाए बिन थोड़ा सा समय आप हमें दीजिए और इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। लेकिन उससे पहले जो भी माता रानी के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक करने के साथ साथ नीचे कमेंट बॉक्स में प्रेम से तीन बार जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी लिखेगा, उन्हें माता रानी के साथ साथ गुरु जी का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो ऐसे में आप जरूर लिखिएगा। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, भगवान ने भी फैसला कर दिया, जैसा आप चाहते थे बिल्कुल वैसा ही हुआ है। आज दोपहर तीन पचास बजे के बाद यह घटना आपकी जिंदगी को बदल कर रख देगी। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आज दोपहर तीन पचास बजे के बाद आप सभी के जनकाल में एक बहुत ही बड़ा जबरदस्त बदलाव लेकर आने वाला है। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आपसे सभी को बता दें, आज तीन पचास बजे के बाद जो खुशखबरी आप सभी को प्राप्त होगी, वाक्य में दोस्तों ये सबको हिलाकर रख देंगे। जी हां दोस्तों, आप यकीन तो नहीं करेंगे, लेकिन दोस्तों अगर आप इन सभी बातों को ध्यान से सुनेंगे तो दोस्तों आपको भी विश्वास होने लगेगा, क्योंकि दोस्तों सच्चाई कभी छुपता नहीं है। लाख प्रयास कर लो, चाहे आप कितना भी जी जान जोर लगा लो, लेकिन सच्चाई सच्चाई होता है, कोई इसको दबा नहीं सकता। जी हां दोस्तों, और यही सच्चाई आज दोपहर तीन पचास बजे के बाद आप सभी के सामने आने वाला है, जिसे जानने के बाद आपके दोनों आंखों में खुशी के आंसू टपकने लगेंगे। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों आपसे बस इतना ही आग्रह करते हैं, इतना ही अनुरोध करते हैं, इन्हें आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वीडियो के अंत में कुछ ऐसी जानकारी देंगे जो कि आपका आने वाला भविष्य बदल कर रख देगा। गहरे राज की बात बताने वाला हूं, तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज दोपहर पांच पचास बजे के बाद आपके किन किन क्षेत्र में कौन कौन से बदलाव होने वाले हैं। आपके व्यापार, व्यवसाय, केयर, बिजनेस, लव लाइफ, स्वास्थ्य, धन के मामले में आपका पारिवारिक जीवन, आर्थिक स्थिति व अन्य सभी क्षेत्र में कौन कौन से बदलाव होंगे, इन सभी के ऊपर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और एक एक कर आपको बताएंगे। कार्य से लेकर उपाय तक अंत तक देखे बिना कहीं मत जाइएगा। आइए बात करते हैं और जानते हैं। आपके किसी सहयोगी की कोई बात बुरी लग सकती है। माता पिता के आशीर्वाद से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा होगा। आपके मन में कुछ उलझने रहने के कारण आपका काम करने में मन थोड़ा कम लगेगा। आप किसी को कोई वादा या वचन न करें, नहीं तो आपको उसे पूरा करने में समस्या हो सकती है। कोई पुरानी गलती को लेकर आपको पछतावा होगा। आज का दिन आपके लिए धन संबंधित मामलों में सावधान रहने के लिए रहेगा। आज का दिन आपके लिए सावधानी और सतर्कता से चलने के लिए रहेगा, क्योंकि यदि आपने किसी जोखिम भरे काम में हाथ डाला तो उससे आपको नुकसान होने की संभावना है। कार्यक्षेत्र में आपके सामने कुछ चुनौतियां आएंगी जिनसे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। व्यवसाय में आपको कोई बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। आपका कोई सहयोगी आपके साथ विश्वासघात कर सकता है। जो जातक सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे हैं उनकी मेहनत रंग लाएगी और उन्हें कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आज का दिन आपके लिए कुछ स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं लेकर आने वाला है। आपको अपनी समस्याओं को नजरअंदाज करके किसी बड़ी बीमारी को दावत नहीं देनी है। कार्यक्षेत्र में आप खुद को साबित करने की कोशिश में लगे रहेंगे। व्यापार में आप कोई बदलाव कर सकते हैं। आप अपनी दिनचर्या में योग और व्यायाम आदि को शामिल करके सेहतमंद रह सकते हैं। आप किसी से कुछ धन उधार ना लें, नहीं तो आपको उसे उतारने में समस्या होगी। आपकी संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी और परिवार में आप लोगों के साथ कुछ समय व्यतीत करेंगे, जिससे आपको पारिवारिक समस्याओं को दूर करने में मदद मिलेगी। आज का दिन आपके लिए मान सम्मान में वृद्धि लेकर आने वाला है। आपको कुछ विशेष व्यक्तियों से मिलने का मौका मिलेगा।
आप अपने माता पिता को लेकर किसी धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं। आपकी कोई गलती कार्य क्षेत्र में आपके बॉस के सामने आ सकती है, जिसके बाद आपको उनसे बात करनी पड़ सकती है। जो विद्यार्थी किसी कोर्स में दाखिला लेना चाहते हैं तो वह कहीं अप्लाई कर सकते हैं। आपको अपने मन में चल रही उलझनों को दूर करने की कोशिश करनी होगी। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। पार्टनरशिप में आप कोई बड़ी डील फाइनल न करें, नहीं तो उसमें आपको पार्टनर्स से कोई धोखा मिलने की संभावना है। आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। नौकरी में कार्यरत लोग यदि किसी पार्ट टाइम कार्य को करने के लिए सोच विचार कर रहे थे तो उसके लिए वह समय निकालने में कामयाब रहेंगे। आपके परिवार में किसी मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन होने से माहौल खुशनुमा रहेगा और परिवार के सदस्यों का आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा। मित्रों के साथ आप कुछ समय मौज मस्ती करने में व्यक्ति करेंगे। आपको अपनी नौकरी में यदि कोई बदलाव करना पड़े तो उसके लिए समय अच्छा है। आपको घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आज का दिन आपके लिए उतार चढ़ाव भरा रहेगा। आपको किसी कानूनी मामले में समस्या उठानी पड़ सकती है, इसलिए आप बहुत ही तोल मोल कर बोले। कार्य क्षेत्र में आपको प्रमोशन मिलने के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। माताजी को आप ननिहाल पक्ष के लोगों से मेल मिलाप कराने लेकर जा सकते हैं। आज आप अपने जीवन साथी के लिए कोई उपहार लेकर आएंगे, जिससे आप दोनों के बीच चल रही दूरियां भी समाप्त होगी। सामाजिक कार्यक्रमों से जुड़े लोगों के ऊपर काम का बोझ अधिक रहेगा। आपको घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आज का दिन आपके लिए कुछ विशेष कर दिखाने के लिए रहेगा। कार्य क्षेत्र में आप कुछ उधेड़बुन में लगे रहेंगे, क्योंकि लंबे समय से आपने अपने व्यवसाय की ओर रुख किया था तो आपके काफी काम लटक सकते हैं। परिवार में अपनों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। आपके कुछ विरोधी आपके कामों में रोड़ा अटकाएंगे, जिनसे आपको बचना होगा। संतान ने यदि किसी कोर्स को करने का सोचा है तो उन्हें उसमें दाखिला मिल सकता है। आपके किसी मन की इच्छा के पूर्ति होने से आपको खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आप किसी से कोई गुप्त जानकारी शेयर ना करें। आज का दिन आपके लिए वाणी और व्यवहार को नियंत्रण बनाए रखने के लिए रहेगा। आपके स्वास्थ्य में गिरावट रहने के कारण आप परेशान रहेंगे, लेकिन आप किसी काम को करेंगे तो उसके लिए आपको अपने सहयोगियों से बातचीत की आवश्यकता होगी। विद्यार्थियों ने यदि किसी परीक्षा को दिया था तो उसके परिणाम आ सकते हैं।
आपको घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। प्रेम जीवन जी रहे लोग साथी को अपने परिवार के सदस्यों से मिलवा सकते हैं। आप किसी काम को पूरा करने के लिए अपने पिताजी से बातचीत कर सकते हैं। बिजनेस की कुछ योजनाएं गति पकड़ेगी। आज का दिन आपके लिए प्रसन्नता दिलाने वाला रहेगा। आप लोगों से काम निकलवाने में कामयाब रहेंगे। आपके जो रुके हुए काम आपको लंबे समय से परेशान कर रहे थे, तो आप उन्हें पूरा करने का मन बनाएंगे, जिसके लिए आप मेहनत भी पूरी करेंगे। आपको किसी प्रॉपर्टी की खरीदारी करना अच्छा रहेगा, लेकिन परिवार में समस्याएं आज फिर से सिर उठा सकती हैं।
आप अपने प्रेम से संबंधित रिश्तों में कड़ीडीडीचवाहट और जटिलताएं तलाश सकते हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अपने साथी पर विश्वास करने में असमर्थ महसूस कर सकते हैं और अपने रिश्ते को तोड़ने के बारे में भी सोच सकते हैं। हालांकि संभावना है कि अपने साथी के बजाय मुद्दे आप में ही निहित है और कोई भी कदम उठाने से पहले विश्लेषणात्मक तौर पर जरूर सोचें। आपका करियर आपकी योजना के अनुसार नहीं जा रहा है और आप समझ नहीं पा रहे हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। नए सिरे से इसे शुरू करना सबसे अच्छा उपाय है। सबसे पहले आप अपना बायोडेटा आरएचएन से तैयार करें और इसे सबसे अधिक प्रासंगिक व्यक्ति को दें, जो कि आपने अभी तक नहीं किया है। इस समय आपको अपने करियर को नियंत्रण में लेने की जरूरत है, बजाय कि यादृच्छिक घटनाएं आप पर हावी हो। आप पुराने विचारों को छोड़ ढाकर नए विचारों को अपना रहे हैं। आज कुछ अलग न सोचें, इसका प्रभाव औरों पर अच्छा न पड़ेगा। कोई भी काम करने से पहले यह मूल्यांकन दोबारा कर लें कि आप वास्तव में चाहते क्या हैं। घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए नया वाहन और दूसरी चीजें खरीदने हेतु समय उपयुक्त है। आपको आज छोटी मोटी स्वास्थ्य संबंधी तकलीफें हो सकती हैं, लेकिन कुछ सावधानियां रखने से आप आसानी से उनसे बच सकते हैं। जंक फूड भी ना खाएं क्योंकि उनसे पेट दर्द हो सकता है। आपको यह समझने की भी बहुत जरूरत है कि आपके जीवन में तनाव का कारण आपके काम नहीं बल्कि आपका खाना है। आज एक हेल्थ क्लास ज्वाइन कर लें, इससे आपको लंबे समय तक के लिए फायदा होगा। आप आज बेचैन और असुरक्षित महसूस कर सकते हैं। आपको अपने पार्टनर की भावनाओं पर विश्वास कर पाना भी मुश्किल लगेगा। आपको अपने संबंध से एक छोटा सा ब्रेक लेकर उन कारणों के बारे में गहराई से सोचना चाहिए जिसने आपको यह सोचने पर मजबूर किया है। इस सोच विचार के बाद आपको काफी राहत महसूस होगी और आप अपने आप तथा अपने पार्टनर के बारे में विश्वस्त अनुभव करेंगे। आपको अपने काम से प्यार है और आप अच्छा कार्य कर रहे हैं। हालांकि विपरीत ग्रह आपके कार्यस्थल में अस्थायी गड़बड़ी का कारण बन सकते हैं। इन क्षणिक भावनाओं के आधार पर किसी भी आवेगी निर्णय लेने से बचे।
आप अपने कार्यस्थल पर अपने गुस्से को काबू रखें और विचलित करने वाली स्थितियों को दरकिनार करें, अन्यथा आप एक ऐसी नौकरी को त्याग सकते हैं जिसको आप बेहद प्यार करते हैं। आज का दिन सृजनात्मक प्रवृत्ति के लोगों के लिए बहुत अच्छा साबित होगा। आपके हुनर और कार्यों दोनों की ही प्रशंसा होगी। अपने कार्य के लिए धन प्राप्ति भी संभव है। अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपके लिए समय अच्छा है और परीक्षा से डरने के स्थान पर उसका सामना करना बेहतर होगा। आज किसी अनियोजित रोमांचक यात्रा पर जाने की संभावना है। हो सकता है कि शहर में ही घूमना चाहें, लेकिन आपका विचार खूब मजे करने का है और ऐसा ही होगा भी। आप किसी करीबी के साथ हुए गिले शिकवे दूर कर सकते हैं। आपको पहले ही ऐसा करना चाहिए था, परंतु आज सामने आने पर सब बातें साफ हो जाएंगी। पिछले कुछ दिनों से आप जिन छोटी मोटी तकलीफों से परेशान थे वे सब आज ठीक हो जाएंगी, लेकिन वे अपने पीछे थकन की एक ऐसी फीलिंग छोड़ दे जाएंगी जिससे उबरने में आपको कई दिन लग जाएंगे। अधिक स्वास्थ्यकर जीवन शैली पर अपना फोकस करें, एक्सरसाइज करना शुरू करें और खाने में भी अधिक स्वास्थ्यकर विकल्प शामिल कर अपनी डाइट को संतुलित करें। स्वास्थ्य समस्याओं के लिए घरेलू उपाय अपनाएं। प्यार, रिश्ते और परिवार अब आपका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करेंगे। आज आप अपने बच्चों के साथ कुछ गुणवत्ता समय बिताएंगे। आपको यह याद दिलाया जाएगा या एहसास होगा कि आपके लिए महत्वपूर्ण क्या है और जिसकी वजह से आप निर्णायक कदम लेंगे, जिसने काफी समय से आपको परेशान किए हुए था। अपने परिवार के साथ गुणवत्ता समय बिताने के कारण तनाव घटाने में भी आपको मदद मिलेगी, जो आपके मन मस्तिष्क पर हावी था। आप सक्रिय हैं और आज आपकी सक्रिय प्रकृति आपको शीर्ष पर रखेगी। आप सभी गतिविधियों के केंद्र पर हैं। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। बस अपनी गति को बनाए रखने और आगे बढ़ते रहे। अब भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए बहुत कुछ है। आप अपने कार्य क्षेत्र को व्यवस्थित रखें और समय समय पर अपने दस्तावेजों को देखते रहे। आज आपको ग्रहों की स्थिति के कारण हर भावना काफी गहन प्रतीत होगी। आपको प्यार और नफरत दोनों ही का बहुत गहनता से अनुभव होगा। आपको यह समझाने वाले अवसर भी आएंगे कि आप किस कारण अब अपने करीबी दोस्तों से पुरानी भावना से बात नहीं कर पा रहे। हालांकि तुरंत कोई भी फैसला लेने के स्थान पर रुक कर और सोच समझकर कदम उठाना ही सही होगा। त्वचा संबंधी छोटी छोटी तकलीफों से आप परेशान हो सकते हैं। आज खुद को थोड़ा हल्का करने की योजना बनाएं, तैलीय पदार्थों से दूर रहें, बाकी आपकी सेहत ठीक ही रहेगी। बहुत सारे पेड़ों वाली जगह पर घूमने से बचें, क्योंकि आपको कोई कीड़ा काट सकता है। इससे आपकी त्वचा पर दाने उभर जाएंगे। आज सावधानी के तौर पर एंटी एलर्जिक दवा साथ रखें। आवश्यकता पड़ने पर डॉक्टर से सलाह लें।
आप चाहते हैं कि कोई आपको बहुत प्यार और दुलार करे। आपकी यही इच्छा आपको असुरक्षित और डिमांडिंग दर्शा सकती है। आप आज बच्चों जैसा व्यवहार करेंगे और अपने पार्टनर को, अपने अफेयर को निजी स्तर तक सीमित रखने को कहेंगे। यह काफी मुश्किल है क्योंकि आप दोनों एक ही जगह काम करते हैं। उस मुश्किल स्थिति का अंदाज लगाएं जिसमें आप अपने पार्टनर को डाल रहे हैं। अवसाद और कठिनाइयां आज आपके कार्यस्थल पर आने के संकेत दे रही है। हालांकि अगर आपने अपने पिछले अनुभवों से कुछ सीख ली है तो आप काफी आसानी से इनका सामना करने में सक्षम हो जाएंगे। अपने अतीत से ज्ञान लेना समय की आवश्यकता है। इस चीज का सही समय पर इस्तेमाल आपके करियर को काफी गति दे सकता है। आपको अपने निर्णय जल्दी लेने होंगे ताकि वह प्रभावी रह सके। अपने सृजनात्मक विचारों को कार्यान्वित करने का यह बहुत अच्छा समय है। अपने विचारों को बढ़ा रखें तथा किसी बौद्धिक या व्यावसायिक प्रशिक्षण में हिस्सा लें। इससे आपको औरों पर बढ़त हासिल होगी। हालांकि ऐसा करते हुए आपको कुछ वित्तीय परेशानियां आ सकती हैं। आज आप खुद को किसी ऐसे आदमी की वजह से गुस्से में अनियंत्रित पाएंगे जो बिना बात आपकी सब चीजों में टांग अड़ाता रहता है। इससे आप बेहोश भी हो सकते हैं, इसीलिए अपना ध्यान रखें और इस आदमी हकराप तरोताजा भी होंगे और आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। अब अपनी जिंदगी में अपने उस खास आदमी के लिए आपको अपना स्वभाव और काम बदलने की जरूरत है। आज आपको यह समझ में आएगा कि आप जिसे आकर्षित करना चाहते हैं उसके आपकी ओर आकर्षित होने की अधिक संभावनाएं सीधे तरीके से हैं, न कि उन चालों से जो आप पहले से खेलकर जीत हासिल करते रहे हैं। यह आदमी उन सबसे अलग है और इसे आपसे खुलेपन और ईमानदारी की उम्मीद है। आज का दिन काम और कार्य क्षेत्र के हिसाब से काफी हद तक शांत रहेगा। आज का दिन घटनाओं रहित रहेगा, जिससे कि आपको अपने व्यस्त कार्यक्रम में से थोड़ी राहत मिलेगी, जिसके तलाश आपको काफी समय से थी। इस समय की आप सराहना करें और इसे मनोरंजन में बिताए और उन खुशनुमा पलों को भी याद करें जो अपने अपने कार्य क्षेत्र में महसूस किए हैं। आपके सामने नए अवसर प्रस्तुत होने वाले हैं। आप आज तक अपनी जिस प्रतिभा को केवल हॉबी मानते आए थे, उससे अपनी आजीविका कमा सकते हैं। जीवन के हर क्षेत्र में नए बदलाव होंगे जो आपके जीवन को पूरी तरह बदल कर रख देंगे। आप अपने जीवन से संतुष्ट अनुभव करेंगे। आपकी अत्यधिक व्यस्त दिनचर्या आपको स्वास्थ्य और फिटनेस संबंधी संबंधी किसी भी काम को गंभीरता पूर्वक लेने की राह में रोदहा बनी हुई है। वैसे तो आप अपने भोजन को लेकर जागरूक रहते हैं, लेकिन पिछले कई दिनों से आप अपने काम में उलझे होने के कारण जंक फूड खा रहे हैं।
हालांकि काम का दबाव अभी हल्का होने वाला नहीं है, तब भी आपको अपने स्वास्थ्य की खातिर आराम करने और स्वास्थ्यकर भोजन करने की कोशिश करनी चाहिए। आप अपनी सारी समस्याएं खुद ही सुलझा लेते हैं, लेकिन आप पाएंगे कि अगर आप अपने पार्टनर की मदद लेंगे तो चीजें काफी आसान हो जाएंगी। आपका पार्टनर आपकी व्यवहारिक मदद के लिए भी तैयार है। अगर इस समस्या से आपके निजी रिश्ते पर भी कोई प्रभाव पड़ जाने की संभावना है। आज का दिन सभी भावनात्मक और वास्तविक मुद्दों के मामले उतार चढ़ाव भरा रहेगा। ग्रहों की चाल यह बता रही है कि आप सुबह भावनात्मक बने रह सकते हैं और सब चीजों के बारे में अपनी भावनात्मक प्रतिक्रिया के नजरिए से ही सोचेंगे। इससे कुछ गलत फैसलों की भी संभावना है, लेकिन शाम तक सब ठीक हो जाएगा और आप और स्पष्ट तरीके से सोच और देख पाएंगे। पिछले कुछ दिनों से आप स्वास्थ्य की समस्याओं से लगातार परेशान हो रहे हैं, लेकिन आप आज इनके लिए कोई संतोषजनक तरीका खोज पाएंगे। ध्यान रखें कि कोई भी तरीका समय तो लेता ही है, आपको धीरज तो रखना ही होगा, लेकिन यह भी तय है कि अगर आप नियमों का शीश ए पालन करेंगे तो काफी हद तक अपनी परेशानी से मुक्ति पा सकते हैं। हो सकता है कि आपके पार्टनर का दिमाग कुछ बदलावों के बारे में सोच रहा हो, उनकी रुचि अब जीवन को साहसिक तरीके से जीने में हो गई लगती है और इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उन्हें कई तरह के प्रयोग करने पड़ेंगे। आपको भी अपनी खाने की आदतें या निवास बदलना पड़ सकता है। अगर आपका पार्टनर कुछ नया आजमाना चाहता है तो उस पर हंसे नहीं। कार्यालय का प्रेम आपको एक चुंबक की तरह आकर्षित कर रहा है, लेकिन कार्यालय काम करने के लिए है और अपनी भावनाओं को दिखाने के लिए नहीं है, ये आपको याद रखने की जरूरत है। आपके सहकर्मी इस बात की सराहना नहीं करेंगे। यह एक मोह हो सकता है। आपने काम पर ध्यान लगाइए और अगर यह होना है तो यह निश्चित रूप से होगा, अन्यथा यह बुलबुले की तरह से फूट जाएगा। निष्पक्षतापूर्वक इसे ले। आज आप एक बहुत बड़ी साझेदारी को अंतिम रूप देने वाले हैं, लेकिन आपको अपने पार्टनर को अपने मिशन और लक्ष्यों के बारे में स्पष्ट बता देना चाहिए। यदि कोई विवाद हुआ भी तो आपके भावनाओं में बह जाने की संभावना है। इस प्रवृत्ति पर नियंत्रण रखें। आप दिन का अंतिम हिस्सा किसी बौद्धिक कार्यकलाप या कलाकारी संबंधी रुचि में लगा सकते हैं। आज आपको अपनी शारीरिक फिटनेस को और भी दुरुस्त करने के लिए किसी से प्रेरणा मिलेगी। आए आप दिमागी तौर पर यह बात अच्छे से जानते हैं कि आपको अपनी फिटनेस को सुधारना है, लेकिन करने के नाम पर आप पीछे हटते रहे हैं। आज आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो चाहे खुद बहुत अच्छे रूप आकार का स्वामी न हो, लेकिन आपको अवश्य प्रेरित करेगा। आज आप कोई नया व्यायाम कार्यक्रम या खाने का नया पैटर्न शुरू कर सकते हैं। आज का दिन संबंध सुधारने और पुराने गलतफहमी को स्पष्ट रूप से दूर करने के लिए एकदम उचित है। आज आप एक ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपसे दूर हो गया था।
इस बात की संभावना है कि प्यार की पुरानी दीवानगी आपके मन में दोबारा जग उठे। अतीत और वर्तमान के रिश्तों का संतुलन साधना आज के दिन का सबसे बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य होगा। आप उस पैसे के साथ काफी लापरवाह हैं जो आपने अपनी जरूरत के लिए बचाया है, लेकिन आपको भविष्य में अपनी वित्तीय सुरक्षा के लिए अपनी असाधारण आदतों को नियंत्रित करना होगा। आप अपने निवेश के बारे में एक विशेष से परामर्श करें जो आपको धन के बारे में उचित परामर्श दे सके, जिससे धन की वृद्धि हो। आज आप जो भी कुछ शुरू करेंगे उसमें चाहे कितनी ही बाधाएं आएं, आपको सफलता मिलनी तय है। इस दिन के अंत तक आप दूसरों से फिर से बेहतर संबंध बना पाएंगे। अपनी प्रकृति में एक जरूरी बदलाव लाएं। हर संबंध में केवल अधिकार जताने की कोशिश में ना रहें। सबको बराबरी का दर्जा दें और आपको भी बदले में सबसे प्यार मिलेगा। आज आप थोड़े से घमंड के मूड में रहेंगे। अपनी इस साहसिक ऊर्जा को ऐसे लोगों का सामना करने के लिए बचाए रखें जो आपकी विश्वसनीयता पर आज संदेह जाहिर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद को उनकी बातों से प्रभावित होने देंगे तो आपकी तबीयत खराब हो सकती है। इन सबसे बचने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप या तो किसी फिटनेस कार्यशाला में भाग लें या किसी कैंप में जाकर मजे करें।